अगर आप में से कोई लोग, कोई व्यक्ति अगर दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर लेता होगा और पढ़ता होगा तो उसने उसने इस आर्टिकल को ज़रूर पढ़ा होगा। और आप समझिए कि हमारे देश के एक वरिष्ठ पत्रकार हैं राजदीप सरदेसाई, इनके द्वारा इस आर्टिकल को लिखा गया है। तो मैंने इसे फेसबुक पेज पर तो अपलोड कर ही दिया था, वहाँ जाकर आप लोग पढ़ लीजिएगा। अच्छा आर्टिकल लिखा गया है और मुझे लगता है कि आप लोगों को बताना भी चाहिए। यानी कि आप जान रहे हैं कि दूसरी जो लहर कोरोना की आई हुई है कितनी खतरनाक है, और आप जान रहे हैं कि इसके लिए आखिर जिम्मेदार कौन है, क्योंकि आपने देखा है कि हमारे देश में जब भी कुछ अच्छा काम होता है तो उसका श्रेय हर कोई लेने लगता है, और जब भी कोई गलत होता है तो उसका जिम्मेदार आप समझते हैं कि कभी नेहरू को, कभी गांधी को, कभी सरदार वल्लभ भाई पटेल को जिम्मेदार ठहरा दिया जाता है। समझ रहे हैं आप लोग? क्योंकि आपने देखा है कि पहली लहर और दूसरी लहर आने के बीच काफ़ी आपको समय मिला हुआ था। अगर आप चाहते तो उसमें आप लोग स्वास्थ्य व्यवस्थाएं ठीक कर सकते थे, अगर आप चाहते तो ऑक्सीजन का भंडारण कर सकते थे। आपने देखा है कि हमारे देश ने कई देशों को वैक्सीन दी है, तो उस बीच हम लोग अपने देश में खुद के लिए वैक्सीन, मतलब खुद के लोगों के लिए वैक्सीन की व्यवस्था कर सकते थे, लेकिन हमने कुछ सीख नहीं ली। समझ रहे हैं आप लोग? हम लोगों ने उस टाइम को वेस्ट कर दिया। एक तरह से आप समझ रहे हैं कि आप लोगों ने भी देखा है कि जैसे ही दो कोरोना के केस कम होने शुरू हुए, हम लोगों ने मास्क लगाना छोड़ दिया। सभी जो भी सेफ्टी इस तरह की व्यवस्थाएं थी उन्हें हम लोगों ने छोड़ के मस्ती करने लगी। उसी का परिणाम आज हम लोग भुगत रहे हैं। ठीक है, इसमें क्या कहा गया उनके द्वारा, राजदीप सरदेसाई के द्वारा, उसे हम लोग पढ़ लेते हैं। ठीक है, अपने लंबे राजनीतिक करियर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दसों नारों और एक तीखी साउंड बाइट का सही समय पर इस्तेमाल करने में महारत हासिल कर ली है। और आप जानते भी हैं कि अगर कांग्रेस के नेताओं से अगर इन्हें कुछ फायदा होता है तो इनके वक्तव्यों के द्वारा, इनके भाषणों के द्वारा, क्योंकि आप जानते हैं कि ये एक दो मिनट का अगर इनका भाषण रहता है तो उसमें ये आप समझिए कि जनता को किस तरह लुभाने की बात करते हैं। आप लोगों ने दो चार भाषण सुने भी होंगे जिसमें उन्होंने कहा था कि एक तो आपने काफ़ी चर्चित रहा है कि मेरी इच्छा है कि हवाई चप्पल पहनने वाला हवाई जहाज की यात्रा करे, तो आप समझिए कि लोग सोचने लगते हैं कि अच्छा इस तरह का प्रधानमंत्री है। आपने देखा होगा कि एक दो भाषण उन्होंने दिए कि वो हमने आपके लिए घर परिवार छोड़ा, तब भी आप देखते हैं कि व्यक्ति, हमारे देश का व्यक्ति, आप समझिए हमारे जो आम इंसान है बहुत सीधा साधा है और वो किसी की भी बातों में आ जाता है। समझ रहे हैं आप लोग? और इससे आप समझिए कि हमारे प्रधानमंत्री बहुत अच्छे तरीके से जानते भी है कि कहाँ किस तरह की बात करनी है।
उनकी बात करने की शैली आप कहिए कि बेहतर है, समझ रहे हैं आप लोग। और इस मल्टीमीडिया युग में यह उनके लिए उनके नेतृत्व का खास हथियार रहा है। लेकिन पिछले हफ्तों हफ्ते उन उनकी इस तकनीक ने काम नहीं किया। जिस दिन कोरोना के रोजाना आने वाले मामलों में दो लाख का आंकड़ा पार किया और प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री साहब पश्चिम बंगाल में बड़ी चुनावी रैलियां करने में व्यस्त थे। यानी कि आप कह सकते हैं कि इससे वो एक तरह से आंख बंद किए हुए थे बाकी राज्यों में, उन्हें सिर्फ बंगाल दिखाई दे रहा था, ठीक है। और ऐसा लग रहा था कि प्रधानमंत्री देश में कोरोना लहर की वास्तविकता से दूर हैं और किसी और दुनिया में हैं। और अपने सार्वजनिक संवादों में मोदी लगातार लोगों से दो गज की दूरी बनाने बनाने के लिए कह रहे थे और खुद खुशी खुशी भीड़ जुटाने जुटाते रहे। यह दृश्य और संदेश झकझोरने वाले हैं। आपने देखा होगा कि दिल्ली में बैठकर प्रधानमंत्री साहब कहते थे कि दो गज की दूरी जरूरी है, और उन्हीं नियमों की धज्जियां अगर कोई उड़ा रहा था तो प्रधानमंत्री साहब थे और या उनकी पार्टी के आपने देखा है नेता थे, और बाकी नेताओं ने भी कोई कमी नहीं छोड़ी किसी भी पार्टी का हो, ठीक है। तो वहां आप लोगों ने काफी देखा है, ठीक है। इसमें आप लोग देखेंगे कि पश्चिम बंगाल से बंगाल जैसे राज्य में प्रचार ना करने की उम्मीद करना ऐसा ही है जैसे विराट कोहली से वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल से हटने को कहना है। यानी सीधा सा कहने का मतलब है बंगाल बीजेपी हर हाल में जीतना चाह रही थी, उसके लिए कुछ भी हो, कोरोना कितना भी तेजी से बढ़े, लोगों की जान किसी भी कीमत पर जाए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला था। चुनाव आयोग द्वारा आठ चरण के चुनाव को छोटा करने से इनकार करने का मतलब है कि राजनीतिक पार्टियों के लिए मैराथन रेस दौड़ना जरूरी हो गया था। और आपने देखा है कि चुनाव आयोग पर भी उंगली उठाई जा रही है। और आप समझिए कि आज का जो समय है इसका इतिहास लिखा जाएगा और इतिहास में इसका मूल्यांकन होगा। और आप समझिए कि सब पर उंगलियां उठेंगी, आप समझ रहे हैं, क्योंकि आपने देखा है कि इस समय जो भी बीमा, जो भी कोरोना वायरस हो या और भी घटनाएं हो, उस समय मूल्यांकन किया जाएगा कि कौन से प्रधानमंत्री था जिसके कार्यकाल में इस तरह की त्रासदी झेलने को मिल रही थी, ठीक है। और एक पक्के प्रचारक के रूप में मोदी कभी भी आक्रामकता से सफर करने में पीछे नहीं हटते। यह चुनाव जीतने का उनका स्टैंडर्ड फार्मूला भी है, ठीक है। और अभी समझिए आप लोग कि केवल चुनाव जीतना ये सब कुछ है। मोदी और अमित शाह कोई कसर नहीं छोड़ते, लेकिन असाधारण समय में हर फार्मूला में बदलाव करना चाहिए। और देश के नेत-, शीर्ष नेता हैं, आप समझिए जिम्मेदारी भी उनके कंधे पर होना चाहिए। मसलन क्या प्रधानमंत्री भाजपा की व्यापक डिजिटल पहुंच का इस्तेमाल संबोधन के लिए नहीं कर सकते थे? सीधा सा इनका कहने का मतलब है कि क्या प्रधानमंत्री ऑनलाइन एक तरह से आप कहिए कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रैलियां नहीं कर सकते, संबोधन नहीं कर सकते थे?
क्योंकि चुनाव, चलिए मान लेता हूं कि चुनाव करवाना जरूरी था, तो चुनाव आयोग को भी आप समझिए कि इस तरह की कोई गाइडलाइन निर्धारित करनी चाहिए थी कि डिजिटल माध्यम से संबोधन हो और जनता भीड़ कम इकट्ठी हो, क्योंकि आपने देखा है कि पश्चिम बंगाल में भी कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं। ऐसी मिसाल पेश करना जरूरी है कि जिसे बाकी लोग अपनाएं। और आप समझ सकते हैं कि जब प्रधानमंत्री साहब अगर इस तरह की बातें करते हैं तो अन्य नेता भी, आप समझिए किसी भी पार्टी के हों, वो भी इनके कदमों पर चलने की कोशिश तो करते कम से कम। सच्चे नेतृत्व का अर्थ है कि बाकियों से आगे निकलना, ना कि उनके जैसा हो जाना। दुर्भाग्य से एक अति राजनीतिकरण वाला और अति ध्रुवीकृत समाज लगातार राजनीतिक गतिविधियों के शोर के जाल में फंसा रहता है। यही वह जाल है जिसमें मोदी सरकार ऐसे समय में फंस गई है जब सिर्फ कोविड का सामना करने से जुड़े फैसलों का पर ध्यान होना चाहिए था। पिछले साल आप देखेंगे केंद्र कई युद्धों में उलझा था जिसमें उस, उसकी राजनीतिक पूंजी गलत समय पर खर्च हुई। फिर आप देखेंगे वह चीन के साथ सीमा विवाद हो गया या फिर घर में विपक्षी राज्य सरकारों को गिराने के प्रयास। एक आपने देखा है मध्य प्रदेश हो फिर चाहे आपका एक तरह से राजस्थान में भी काफ़ी जोर तोड़ लगाया गया, लेकिन वहाँ सफल नहीं हो पाए। मध्य प्रदेश में तो सफल हो गए। और आप समझिए कि मध्य प्रदेश में आपने देखा है कि उस समय तो सिंधिया ने कहा कि हम जनता के लिए ऐसा कर रहे हैं, लेकिन अभी आप देखिए विपदा के समय सिंधिया दूर दूर तक कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं। ठीक है, तो ये इसका मतलब आप लोग समझ चुके हैं मुझे लगता है। और देखिए जनता बड़ी सीधी सादी है, वो समझे ना समझे उसका भुगतान वो कर भी रही है। जो हमने बोया उससे हम लोग काट भी रहे हैं, बेहतर काट रहे हैं। ठीक है, आज हमारे पास ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं है, ऑक्सीजन से कई लोगों की जान जा रही है। आप देख रहे हैं कि स्वास्थ्य व्यवस्था में बेड नहीं उपलब्ध हो पा रहा है। खैर छोड़िए इसे। अब इस साल पश्चिम बंगाल में करो या मरो वाला युद्ध है और चीन से संघर्ष के लिए विश्वासघाती पड़ोसियों को दोषी ठहराया जा सकता है, लेकिन किसानों के संघर्ष में के बारे में क्या कहेंगे? क्या ऐसे समय में विवादास्पद कृषि विधेयक को संसद पर थोपना जरूरी था? और जब आप देखेंगे जन स्वास्थ्य आपातकाल से लड़ने के लिए आपसी सहमति बनाना अत्यावश्यक था। और आप देख रहे हैं कि एक लंबे समय से हमारे जो किसान हैं वो दिल्ली बॉर्डर पर डटे हुए हैं, उनमें आप देख रहे हैं कई किसानों की डेथ भी हो चुकी है। फिर भी प्रधानमंत्री ने आपने देखा है कि दो शब्द उनके लिए नहीं कहे जो जिनकी मौत हो चुकी है। यहाँ देखिए बुराई नहीं की जा रही है, या आप समझिए कि शायद आपको लग सकता है आप बीजेपी के हों तो आपको प्रधानमंत्री की बुराई दिख रही हो, लेकिन आप समझिए एक जिम्मेदार पद पर अगर आप हैं तो आपको बुराई होगी आपकी ही। ठीक है, इसमें आप देखेंगे कई राजनीतिक व्यवधानों के बीच कोरोना से नटर नजर हट गई और नवंबर में बिहार चुनाव जीतने के बाद लगा जैसे मोदी सरकार को लगने लगा हो कि राजनीतिक एजेंडा सब पर जीत दिला सकता है।
अगर नागरिक कोविड से धक, थकने के बाद लापरवाह होने के दोषी हैं तो केंद्र भी कोविड अभियान का शिकार हो गया कि सब कुछ नियंत्रण में है और उसने चेतावनी नज़रअंदाज कर दी, क्योंकि आपने देखा है कई हमारे डॉक्टरों ने ये पहले चेतावनी दे दी थी कि दूसरी लहर आएगी। समझ रहे हैं आप लोग? बिना दूरदर्शिता वाली टीकाकरण नीति इसका अच्छा उदाहरण है, जब और बुरी स्थिति के लिए तैयार करना जरूरी था तब सरकार बंद कमरों में कोरोना को जीतने पर वाहवाही करने वालों से घिरी थी। और मीडिया भी आप लोगों ने देखा होगा किस तरह से एक तरह से आपने देखा है कि श्रेय दे रहा था। उदाहरण के लिए आप देखेंगे ऐसा क्यों हुआ कि मार्च के तीसरे सप्ताह में भारत से भारत ने नागरिकों की टीका लगाने की तुलना में ज़्यादा टीके निर्यात किए, यानी कि हमने दूसरे देशों को बेचे, जिसमें आप देखेंगे छिहत्तर देशों को छः करोड़ टीके भेजे गए, जबकि 5.2 करोड़ भारतीयों का टीकाकरण हुआ है। आप समझ रहे हैं? कूटनीतिक लाभ और विश्वगुरु की छवि बनाने के लिए वैक्सीन सौम्य शक्ति को इस्तेमाल करने की इच्छा को तब तक के लिए रोका जा सकता था जब तक कि घरेलू स्थिति पूरी तरह नियंत्रित नहीं हो जाती। आप वही हाल है कि आप समझिए कि हमारे घर में खाने के लिए नहीं है, हमारी जनता भूखों से मर रही है और हम दूसरे देशों को एक तरह से दान कर रहे हैं। इतनी महारत मुझे लगता है इस परिस्थिति में अच्छी नहीं रहती, ना ही इतनी इंसानियत अच्छी है कि अपने लोगों एक तरह से उनकी मौत हो रही है, हम दूसरों देशों की मदद कर रहे हैं। ठीक है, मदद करना अच्छी बात है, लेकिन इतना भी नहीं। उसमें आप देखेंगे वैक्सीन के विकल्प सीमित कर पर्याप्त कंपनियों को वैक्सीन सप्लाई के एडवांस ऑर्डर ना देकर हर राज्य में वैक्सीन वितरण के लिए सख्त कोटा परमिट राज अपनाकर प्राइवेट सेक्टर के निर्माताओं को पर्याप्त प्रोत्साहन न देकर और सभी आयु समूहों के टीकाकरण में टीकाकरण में लचीलापन रख ना रखकर एक लाल फीताशाही वाली भूल भुलैया तैयार की गई और जिसने आप देखेंगे टीकाकरण की शुरुआत में तेजी नहीं आने दी और दुनिया दुनिया का अग्रणी टीका निर्माता देश अब कमी पूरी करने के लिए आयात की तरफ भाग रहा है, जो बताता है कि महामारी को रोकने का युद्ध कितना लंबा और जटिल है। बेशक विपक्ष सारा दोष मोदी सरकार पर मढ़ना चाहेगा, भले ही राहुल गांधी ने केंद्र को कोविड के बुरे प्रबंधन को लेकर चेतावनी दी हो, लेकिन क्या आप यह कह सकते हैं कि कांग्रेस या विपक्षी नेतृत्व वाले राज्यों में भाजपा शासित राज्यों से बेहतर स्थिति है? पहले भी मैंने बोला है कि लगभग सभी नेता इसके लिए जिम्मेदार हैं। आप देखिए जहां भाजपा की एक तरह से सरकार नहीं है वो भी कोई खास अच्छी स्थिति में नहीं है। आप देख रहे हैं महाराष्ट्र की स्थिति क्या बनी हुई है, राजस्थान की क्या स्थिति बनी हुई है। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे वायरस राजनीतिक सीमाएं नहीं जानता और वायरस का सामना करने का कोई जादुई मंत्र भी नहीं है, लेकिन समाधान की ओर पहला कदम है और समस्या को स्वीकार करना, गलती मानना, उसे सही करना। और इसलिए आप देखेंगे वैक्सीन नीति में किया गया हालिया बदलाव सही दिशा में उठाया गया कदम है कि अब आप समझ सकते हैं कि 18 से ऊपर अगर आपकी एज हो चुकी है 18, तो आप लोग भी अब टीका लगवा पाएंगे आने वाले समय में, ठीक है। हालांकि मोदी सरकार अब कोविड प्रबंधन की जिम्मेदारी राज्य सरकारों पर नहीं डाल सकती है, क्योंकि आपने देखा है गृह मंत्री साहब ने कहा है कि जो स्वास्थ्य व्यवस्था है ये राज्य सरकारों का सब्जेक्ट है, ठीक है। अगर केंद्र नए भारत में होने वाली किसी चीज़ का श्रेय लेता है तो उसे गलती करने का दोष भी साझा करना चाहिए। यहाँ आप लोग नेहरू और एक तरह से गांधी को लाकर नहीं खड़ा कर सकते हैं, ठीक है। जब वह सत्ता का केंद्रीकरण करता है और फैसलों का सूक्ष्म प्रबंधन करता है, लेकिन प्रधानमंत्री केयर फंड से कोविड नाइन्टीन पर खर्च हुए पैसों की मूलभूत जानकारी देने से भी मना कर देता है। आपने देखा होगा कई लोगों ने आरटीआई डाली और इसकी जानकारी मांगी तो उस जानकारी को उपलब्ध नहीं करवाया गया। तो आप समझ सकते हैं कि एक तरह से आपके ये जनता का पैसा था, जानकारी देनी चाहिए थी, ठीक है। तो उसे अब तब भी जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए जब चीजें योजना के अनुसार ना हो। इस बार जिम्मेदारी शीर्ष नेतृत्व की है। तो ये पूरी कहानी है। और मुझे लगता है कि अगर आप लोग अंधभक्ति में लीन होंगे तो आपको लगा होगा कि प्रधानमंत्री की बुराई की जा रही है, लेकिन आप लोगों को भी मानना होगा कि कहीं तो चूक हुई है हमारे शीर्ष नेतृत्वों से, ठीक है। इसके लिए हर पार्टी जिम्मेदार है, कोई किसी को रोक नहीं सकता है। लेकिन आप समझिए कि जिस परिवार का कोई मेंबर जा रहा है, जिस परिवार की कोई डेथ हो रही है, उस पर क्या बीतती है, शायद हम आप बैठकर उसका अनुभव भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप समझते हैं कि जिस पर बीतती है वही जानता है। अभी भी आप अपना ख्याल रखिए जब तक कि परिस्थिति ठीक नहीं हो जाती है, क्योंकि आपने देखा है कि कोरोना के आपको ऑक्सीजन सिलेंडर भी उपलब्ध नहीं हो पा रहा है, कई लोगों की ऑक्सीजन सिलेंडर ना होने के कारण भी डेथ हो रही है। तो मैं कहता हूँ ये परिस्थिति बने ही ना आपके सामने कि आपको हॉस्पिटल का मुँह देखना पड़े इस समय, ठीक है। तो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, अपने, अपने जो भी है परिवार का भी ख्याल रखिए, ठीक है।